कोई संघर्ष की नहीं है फिल्म इंडस्ट्री में। I had a script with me. मैं इंडस्ट्री में एक ही शख्स को जानता हूँ, जॉन अब्राहम, और मैं एक फिल्म जॉन अब्राहम के साथ बनाना चाह रहा था। तो जॉन ने मुझे अष्टविनायक से मिलवाया। वहाँ पे मेरी एक और स्क्रिप्ट थी जो मैंने अष्टविनायक को दी। उन्होंने कहा था देखिए आपकी स्क्रिप्ट जो है बहुत ही महंगी स्क्रिप्ट है, एक काम करते will set up meeting with two और थ्री एक्टर्स, देखते वहां से आपका क्या होता है। तो मेरी पहली मुलाकात dutt साहब से हुई। आधे घंटे के भीतर dutt साहब ने मेरी पहली फिल्म के लिए हाँ की। उन्होंने कहा था ये भी नहीं, आपकी एक और जो स्क्रिप्ट है जो आपने मुझे सिनॉप्सिस सुनाया, मैं वो भी फिल्म करना चाहूंगा आपके साथ। तो आधे घंटे के दरमियान dutt साहब ने हाँ कहा। अगले दिन उन्होंने कहा था कि sanjay तो हो चुका है, अब akshay kumar से मिलिए, क्योंकि मैंने कहा था मुझे फिल्म akshay kumar के साथ ही बनाना है।
ओके,
मैंने akshay को पूरी कहानी सुना दी, उन्होंने फिल्म के लिए हाँ कहा। उसके बाद मेरे जो प्रोड्यूसर थे राज भाई, वैन के बाहर आते के बाद मैंने कहा akshay ने अभी हाँ कहा, अब क्या, सब कुछ नहीं, फिल्म शुरू करते। मेरी फिल्म की शुरुआत वहां से हुई थी। जहाँ तक रहमान साहब का सवाल है, मैं रहमान साहब को पहले से जानता था, तो मैं गया रहमान साहब के पास, मैंने कहा सर मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा किस प्रकार की फिल्म? मैंने कहा सर Entertainment एक्शन फिल्म। तो रहमान साहब ने कहा अब जानते हो कि मैं जब फिल्म चुनता हूँ has to have meaning, has to have soul. मैंने कहा सर ये फिल्म वैसी फिल्म नहीं है जहाँ पे आप कहोगे कि नो समथिंग टू प्रीच टू, यहाँ पे कोई प्रीचिंग है, नॉन प्रीचिंग एंटरटेनर। और मैंने रहमान साहब से यही कहा था कि sir I think the best composer I know of, I think the Indian audience knows of, and I love your background. तो अब मुझे गाने मत दीजिए, डू माई बैकग्राउंड।
तो व्हाट डिड ही से?
फौरन हाँ कर दिए।
और फिल्म में कितने गाने?
नौ गाने पिक्चराइज्ड, तीन गाने हैं, बाकी सारे गाने बैकग्राउंड है।
नौ गाने। ओके, यानी ट्रू एक म्यूजिकल भी है साथ में।
एक्शन फिल्म है लेकिन गाने तो हर फिल्म में होती है, बट यूज फिल्म में बैकग्राउंड, अगर कोई सीन चल रहा हो तो background songs are playing.
Tell me one thing, आपने कहा कि आपको प्रोड्यूसर से मिलाने वाले जॉन अब्राहम थे।
जी,
आपने फिल्म की स्टारकास्ट में उस शख्सियत को शामिल नहीं किया जिन्होंने आपको प्रोड्यूसर से मिलाया।
मैं जॉन के साथ उस वक्त काम करना चाह रहा, लेकिन डेट्स की प्रॉब्लम थी। तो मेरे मन में था अगर जॉन नहीं तो I have to work with zayed, तो this film was written for zayed and that's how zayed in the film.
आप चैन की सांस ले सकते हैं,
आज तक मैं कभी बेचैन तो हुआ नहीं हूँ, <laughs> तो हमेशा चैन के साथ ही लेना।
क्योंकि बीच में बहुत अफवाहें उड़ रही थी आपकी फिल्म को लेकर कि फिल्म की शूटिंग कंप्लीट नहीं हुई है फिल्म की।
आपने सही लफ्ज का उपयोग किया था, अफवाहें, सारे अफवाहें। मेरी टोटल फिल्म की शूटिंग डेज 92 डेज हुई है। मेरे सुनने में आया कि मैंने 140 दिन के लिए शूटिंग की है, लेकिन मेरे प्रोड्यूसर्स, मैं, मेरी स्टार कास्ट जानते कि आज तक गानों के साथ 100 दिन के भीतर ही फिल्म कंप्लीट हुई है। तो ये सारे अफवाहें जो है शायद मेरे काफ़ी चाहने वाले हैं जो ये चाहेंगे कि मैं और 20 दिन शूटिंग करूं और लोगों को और काम मिले। अगली फिल्म में मैं करूंगा, लेकिन इस फिल्म में 100 दिन के दरमियान ही फिल्म खत्म हुई है।
फिल्म Blue के डायरेक्टर Anthony D'Souza से चर्चा जारी रहेगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए ETC Bollywood Business। आपको नहीं लगता आप अपने एक्टर्स की जिंदगी जोखिम में डाल रहे थे, उन्हें रियल शार्क्स के साथ शूट करवा रहे थे? भगवान ना करे कुछ उन्नीस बीस हो जाता, बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती थी।
Welcome back. आप देख रहे हैं ETC Bollywood Business. ब्रेक में जाने से पहले हम फिल्म Blue के डायरेक्टर Anthony D'Souza से बातचीत कर रहे थे। पेश है इस इंटरव्यू का अगला हिस्सा। आपने जब ये फिल्म शुरू की तब इकोनॉमिक्स फिल्म इंडस्ट्री की बिल्कुल अलग थी।
जी।
इंडस्ट्री का बूम टाइम चल रहा था, आज रिसेशन आ चुका है। नौ इतनी महंगी फिल्म, मैं आपको ये नहीं कहूंगा कि आपकी फिल्म में 80 करोड़ लगे हैं, 100 करोड़ लगे हैं या 125 करोड़ लगे हैं, जो भी लगा है, आज के दौर में एक महंगी फिल्म आपको लगता है ये कॉस्ट रिकवर कर पाएगी?
हमारे पास गजनी का मिसाल है, जहां तक मैं बिजनेस जानता हूं, जो मैं बहुत कम जानता हूं, 200 करोड़ के ऊपर की बिजनेस की है ग्रॉस।
ग्रॉस।
तो उसी तरह अगर Blue ने भी 200 करोड़ की बिजनेस की है, it break it do well.
इस फिल्म के काफी हिस्से बीच समुद्र में, समुद्र के अंदर भीतर आपने फिल्म आए हैं।
जी।
पहली बात तो ये आइडिया किसका था कि समुद्र में या समुद्र के अंदर ओशन में इसके हिस्से फिल्माने? दूसरा, जब आपने आर्टिस्ट को कहा कि आपको रियल शार्क्स के साथ शूट करना होगा तो उनका रिएक्शन क्या था?
पहले तो आइडिया मेरा ही था, that's how I came to akshay Vinayak कि मेरे पास एक अद्भुत किस्म की कहानी है जहाँ पे लोग एक खजाने की तलाश में जाते हैं, लेकिन जैसे हिंदी फिल्मों में दिखाया जाता है कि एक नाग होता है, नागिन, और वहाँ पे कुछ खजाना होता है। मैंने कहा क्यों नहीं शार्क्स, एक जहाज होगा वहाँ पे, there be sharks guarding it instead of a snake. तो that was the basic premise to begin the film with. उसके आगे you add layers कि ये कैरेक्टर ग्रे शेड रहेंगे, ये काले रहेंगे, ये वाइट रहेगा, positive negative, you start writing that. But I want make a film जहाँ पे लोग give them something new. Hindi फिल्मों में अंडर वाटर एक ही फिल्म बन चुकी है, which is सम्राट।
सम्राट।
मुझे फिल्म पसंद आई थी,
मैं एक्चुअली आपको पूछने वाला था कि आपने सम्राट देखी है कि नहीं?
मैंने कम से कम 3 बार देखी है।
ओके, कैसी लगी आपको?
मुझे फिल्म पसंद आई थी उस वक्त।
उस वक्त की टेक्नोलॉजी बिल्कुल अलग थी।
उस वक्त की टेक्नोलॉजी अलग थी और आज भी अगर आप देखोगे, और मैं जानता हूँ कि पानी के अंदर शूट करना कितना मुश्किल है। I very high regard for the director and the producer Madan Maula to make a film that way.
Yes,
मैं जानता हूँ उन्होंने कितनी मुश्किलें सही होगी why to make a film that way.
and it was a big film, Dharmendra Jeetendra.
काफ़ी खामियां है फिल्म में, lot of flaws, but I think at that time everything acceptable.
तो जब आपने कहा अपने एक्टर्स को कि शार्क्स के साथ शूट करना है, उनका रिएक्शन क्या था?
सबने फौरन हाँ कहा, एवरीबॉडी एक्साइटेड। akshay तो सब जानते हैं, he loves to do stunts. Dutt साहब ने कहा Tony I do the film, लेकिन stunts all do all myself.
But उन्हें तो पानी में जाना मना है।
उसके बावजूद dutt साहब ने ट्रेनिंग ली और सारे स्टंट्स खुद किए। Zayed Khan the natural swimmer, he the best swimmer among the entire lot, the only natural swimmer I had who didn't have to train, Zayed थे। लारा दत्ता ने 3 महीने तक ट्रेनिंग की, स्विमिंग बिल्कुल नहीं आती थी।
लारा को स्विमिंग नहीं आती थी
She train for 3 months every day. उसके बाद लक्षद्वीप गई सर्टिफाइड, उसके बाद she went in the water. The only untrained person was me.
और आपको भी पानी में जाना था,
मुझे पानी में ही जाना था पहले, जब रेकी वगैरह हुए तो मैं पानी के अंदर था, शिप यहाँ पर होगी वगैरह। शूटिंग के वक्त मुझे पानी में इतना जाना नहीं पड़ा because the board with the microphone, सारे नीचे माइक्स थे। That's about it.
पर आपको नहीं लगता आप अपने एक्टर्स की जिंदगी जोखिम में डाल रहे थे, एक रिस्क उठा रहे थे, उन्हें रियल शार्क्स के साथ शूट करवा रहे थे? भगवान ना करे कुछ 19-20 हो जाता तो बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती थी।
You know, saying in English कि more people die every day walking across the road than be killed by sharks. तो मैं ये मानूंगा कि अगर आप सड़क पे चलते हो शायद आपका हादसा वहीं पे हो जाए, but sharks are not really that dangerous.
हादसा हो जाए।
अगर they are like animals, कोई भी जानवर शेर हो या कुत्ता भी हो, they attack you only when provoked. Besides अपनी सेफ्टी टीम जो थी, we are the best safety team in the world. तो सारी सहूलियत थी हमारे पास, सारी सुरक्षा के बाद हम पानी के अंदर गए। We took a lot of precaution. और इस बात का श्रेय टू अष्टविनायक कि पहले वो लोग गए वहाँ पे तीन महीने पहले, सारे सेफ्टी डाइवर्स को मिले, हमारी मीटिंग्स हुई, हमने पहले वहाँ पे टेस्ट शूट किया था, हम खुद गए थे वहाँ पे, रहे वहाँ पे, अगर शार्क्स आए how do we react, उसके बाद हमारे एक्टर वहाँ पे आए। But we had no incidents which were danger except one, जहाँ पे एक दिन akshay को चोट लगा अपने सर पे and all the sharks are coming towards him.
और फिर?
शुक्र है कुछ नहीं हुआ, but he went up and he was bleeding very badly. चालीस पचास शार्क्स उनके सामने आए and Akshay didn't have his glasses on, क्योंकि पहले मैंने akshay से कहा पहले आप नीचे जाइए, सौ फीट चले गए। मैंने कहा akshay सर अभी अपना टैंक निकालिए, उसने अपना टैंक निकालिए, सर अभी अपना चश्मा निकालिए वहां से, और चश्मे के बगैर akshay couldn't see anything in the water. You had got a blind के salt gets into your eyes and he hurt his head. जाने से पहले कुछ साठ अस्सी शार्क्स akshay के पास आए, सेफ्टी लोग ने akshay को बचाया, ऊपर आए वो। akshay ने कुछ नहीं कहा, बैठे मेरे साथ, कहा टेक हुआ, मैंने कहा नहीं सर, फिर से करे, मैंने कहा अभी करोगे, हाँ क्यों प्रॉब्लम, मैंने कहा नहीं सर जाइए वापस। उन्होंने टेक वापस दिया मुझे उसी वक्त।
He was not scared.
Not scared at all. I think it's only Akshay Kumar who have done that because any other some other person panicked, क्योंकि वहां पे आपके कुछ मांस नहीं था, कोई सहूलियत थी नहीं वहां पे, और चोट लगी आपको, अगर आप सांस भी लोगे तो आप मर जाओगे वहीं पे, शार्क्स तो आपको बाद में खाएंगे, but he didn't panic at all. Same with Dutt साहब, डॉक्टर ने उन्हें मना किया था कि आप स्कूबा डाइविंग कर नहीं सकते हो, but he did everything himself. और मैं मेरी फिल्म में सारे स्टंट जो है रियल है। और एक बात है, लोग हमेशा कहते हैं कि हॉलीवुड के सारे एक्टर्स जो है बहुत ही प्रोफेशनल है, बहुत ही हार्ड वर्किंग है, अपने स्टंट्स खुद करते हैं, रिहर्सल्स करते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारी फिल्म में जो भी किरदार है, sanjay dutt, zayed, Lara, akshay ने सारे स्टंट्स खुद किए, वेरी परफेक्ट। एक भी बार नहीं कहे कि मुझे एक स्टंट मैन चाहिए इस सीन के लिए, या इस सीन में कर नहीं पाऊंगा, या मुझे इस बात का डर है या खौफ है। They did everything themselves. तो इस बात का श्रेय we should give it to our actors too. We are as professional, as talented, as hard working as the West.
सवाल और भी हैं लेकिन वक्त है कम। इस मुलाकात का अगला हिस्सा आप कल रात देख सकते हैं। इसके अलावा कल केस स्टडी में हम आपका ध्यान विख्यात निर्देशक राकेश रोशन की फिल्मों की ओर आकर्षित करेंगे। अब वक्त है आपसे इजाजत लेने का। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है या फिर कोई सुझाव तो हमें जरूर लिखें। हमारा पता है Bollywood business at E T C dot in. अब मुलाकात कल होगी। मैं taran adarsh अब आपसे इजाजत लेना चाहूंगा। Keep watching ETC Bollywood Business Monday से फ्राइडे रोज रात साढ़े आठ बजे और फिर रात साढ़े ग्यारह बजे ईटीसी पे, the business of Entertainment. अब आप ये शो जी ट्रेंड्स पे भी मंडे से फ्राइडे रोज सुबह दस बजे देख सकते हैं। और हां, अगर आप अपने फेवरेट स्टार्स की ऑटोग्राफ मग्स जीतना चाहते हैं तो इस शो की समाप्ति पे एक इंपॉर्टेंट सूचना जरूर देखें।
नमस्ते।
अब आप जीत सकते हैं अपने फेवरेट स्टार्स के ऑटोग्राफ मग। बस टाइप कीजिए B biz space name of the actor और भेज दीजिए 57575 पर। ज्यादा जानकारी के लिए लॉग ऑन कीजिए www.etc.in पर। जितने ज्यादा एस।